आदाब नाजरीन, मैं हूं आपके साथ कशफी शमाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू। वादे के मुताबिक इस हफ्ते फिर मैं एक मारूफ शख्सियत के साथ आप सबके सामने हाजिर हूं। जी हाँ, हमारे साथ आज मौजूद हैं कॉमेडी के बेताज बादशाह राकेश बेदी साहब। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में।
जी thank you ji thank you नमस्कार thank you.
और मैं सबसे पहले आपसे जो सवाल पूछना चाहूँगी वो ये जानना चाहूँगी कि कॉमेडी की दुनिया में आपने बहुत नाम कमाया और अब भी आप कॉमेडी ही करते हैं, तो कॉमेडी करके आपको कैसा लगता है? क्या रियल लाइफ में भी आप उतने ही हंसमुख टाइप हैं?
नहीं, हंसमुख तो मैं हूँ, क्योंकि कॉमेडी की पहली शर्त ये होती है कि आपको एक सेंस ऑफ ह्यूमर आपके अंदर एक प्रेवलेंट होना चाहिए, वो मतलब मौजूद होना चाहिए, वरना आप उसको बाहर कैसे निकालेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर एक आदमी कॉमेडियन है तो हमेशा हंसता ही रहे। और जैसे आपने ये सवाल किया है, ये सवाल मुझे अक्सर लोग पूछते हैं एयरपोर्ट्स वगैरह पे या पब्लिक पब्लिक प्लेस पे लोग पूछते हैं कि आप तो कॉमेडी करते हैं तो आप इतने संजीदा क्यों हैं? तो भाई मैं इसका बड़ा अच्छा जवाब देता हूँ कि वो मेरा दफ्तर है, तो अगर आप एक सीए हैं तो अपनी फ़ाइल यहाँ खोल के दिखाइए मुझे एयरपोर्ट पे। अगर आप कुछ और करते हैं तो अपना दुकान है आपकी खिलौने की, तो खिलौने यहाँ बेच के दिखाइए। तो जिसका जो काम होता है वो वो वहीं पे जाके करेगा ना जहाँ उसका काम है। तो मेरा क्या काम जो है वो कैमरे के सामने है, तो जब या ऑडियंस के सामने अगर मैं थिएटर कर रहा हूँ तो तो मैं अपना काम तो वही करूँगा जहाँ पर लोग होंगे या कैमरा होगा।
तो मतलब ज़ाती ज़िंदगी में आप सीरियस हैं?
नहीं, सीरियस नहीं हूँ, सीरियस नहीं हूँ। इसका मतलब इसका मतलब ये नहीं कि मैं हर वक्त उछलता रहूँ, कूदता रहूँ और मैं हर हर वक्त एक एक जोकर बन मतलब बन के पेश आऊँ लोगों के सामने। क्यों? वो मेरी <laughs> मेरा काम है। और वैसे भी कहा जाता है कि comedy is very serious business. Comedy देखने में आपको हंसाती है, लेकिन उसके पीछे जो दिमाग लगता है हर एक चीज़ को, हर एक पंच को, हर एक ह्यूमर को उभारने में, निखारने में, उसके पीछे एक एक मेहनत होती है, एक साइंस होती है, वो ऐसे ही नहीं हो जाती है।
बल्कि कहा जाता है कि रोते हुए को हंसाना बहुत ही मुश्किल काम होता है।
जी, और हंसते हुए को और ज़्यादा हंसाना और भी ज़्यादा मुश्किल होता है।
और भी ज़्यादा मुश्किल। जी जी जी।
<laughs> जी।
मैं आपका जो ये कॉमेडी का सफ़र था फिल्म इंडस्ट्री में और जब टीवी इंडस्ट्री में आए, तो ये शुरुआत कैसे हुई और कब हुई?
देखिए, सफ़र कॉमेडी का नहीं है पहली बात तो। सफ़र यह है कि एक्टर बनने का सफ़र है, और कॉमेडी तो उसका एक बाई प्रोडक्ट है। कॉमेडी मुझे पसंद है, अच्छी लगती है। इसका मतलब ये नहीं कि मैंने कहीं और सीरियस रोल नहीं किए हैं, किए हैं, लेकिन बहुत कम फिल्मों में किए हैं, क्योंकि फिल्मों में क्या है कि लोग वही देखना पसंद करते हैं जो आपकी इमेज बन जाती है, उसी इमेज को बार बार देखना पसंद करते हैं। तो अगर कोई उसको इमेज को तोड़ता है तो लोग उसको लाइक नहीं करते उस बात को।
आ, लेकिन थिएटर में और कई ऐसी कुछ फ़िल्मों में मैंने किए हैं सीरियस रोल्स, थिएटर में तो काफ़ी किए हैं। आ, लेकिन फ़िल्मों में टाइप कास्ट हो जाता है आदमी, होना ही पड़ता है, वरना आपको काम नहीं मिलता, क्योंकि आप लोग चाहते हैं कि भाई आपकी जो इमेज है आप उसके हिसाब से ही आ, काम करें। तो मैं ऐसे एक्टर मतलब बनना चाहता था शुरू से, एक्टर बनने की कोशिश की और इसके लिए मैं फ़िल्म इंस्टीट्यूट गया और फिर वहाँ से मैंने पूरी एक्टिंग का कोर्स किया और तरह तरह की चीज़ें सीखी। लेकिन क्योंकि मेरा झुकाव है कॉमेडी की तरफ, तो वो मैंने ज़्यादा किया।
आ, अगर आज आप फ़िल्म इंडस्ट्री में नहीं होते, टीवी से जुड़े हुए नहीं होते, तो फिर आपने अपने करियर के लिए क्या सोचा था, क्या होते आप?
देखिए, मैं ये कह सकता हूँ कि तकरीबन हर आदमी का एक प्लान बी होता है, लेकिन मेरे केस में कोई प्लान बी मैंने सोचा ही नहीं था, क्योंकि मैंने सोचा था कि मैंने यही काम करना है, मैं एक्टर ही बनूँगा और एक्टिंग ही करूँगा और अपने इस क्राफ्ट को जो भी मुझे आता है इसको और निखारूँगा, जहाँ मेहनत करूँगा ताकि मैं और सीखूँ, और मैंने वही किया। और सीखता इंसान अगर चाहे तो हर वक्त सीखता सीख सीखता रहता है और सीखना भी चाहिए। इसलिए मैं थिएटर बहुत ज़्यादा करता हूँ, मतलब बहुत ज़्यादा करता हूँ, मतलब ये समझिए कि मुझे फ़िल्मों में काम करते करते ऑलमोस्ट अड़तीस चालीस साल हो गए हैं और इतने ही साल मुझे थिएटर करते करते हो गए। तो मतलब मैं थिएटर भी लगातार उतने ही सालों से कर रहा हूँ जितने साल से मैं काम कर रहा हूँ। वो सिर्फ इसलिए कि जो एक आदमी आपकी जो कला है या आपका जो जो भी आपको आता है उस पर वो बरकरार रहे।
सर, आज की जो कॉमेडी है, अगर मैं ये कहूँ कि जो पहले की कॉमेडी के बनिस्बत जो आज की कॉमेडी, उसमें सब कॉमेडी से कहीं ज़्यादा वल्गैरिटी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई कि मतलब पहले जो हम आपके टाइम में देखा करते थे वो अपनी फैमिली के साथ देख सकते थे कॉमेडी, लेकिन अब के जो प्रोग्राम्स हैं, अब के जो कॉमेडी शोज़ होते हैं वो इतने चीप होते हैं, कुछ कुछ बहुत डबल मीनिंग वाले होते हैं, तो इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, एक तो सबसे पहली बात यह है कि मैं इस फिलॉसफी में, इस क्या फ़लसफ़े में बिलीव नहीं करता कि हमारा वक्त बड़ा कमाल का था, आज का वक्त इतना अच्छा नहीं है। ऐसा लोग अक्सर बोले करते हैं, हमारे ज़माने में कॉलेज बड़ा कमाल था, आज वो मज़ा नहीं आता, या हमारे ज़माने में फ़लानी चीज़ बड़ी अच्छी थी। ऐसा इसी टाइम चेंज होता रहता है और ऐसा अगर टाइम एक जगह रुक जाएगा तो फिर वो स्टेल हो जाएगा, पानी की तरह। जैसे पानी गंदा हो जाता है खड़े खड़े, वैसे टाइम भी ख़राब हो जाएगा खड़े खड़े। तो टाइम जो है बदलता रहता है और उसके साथ चीज़ें बदलती हैं। अब अगर आज की डेट में कॉमेडी थोड़ी सी वल्गर अगर हो भी रही है तो शायद देखने वालों का भी टेस्ट ऐसा है, you know, उनका भी टेस्ट बदला है। लेकिन मैं एक चीज़ में बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि बिलो the belt humour जो है वो मैं नहीं करता हूँ, वो मुझे अच्छा नहीं लगता है। और मैं एक और चीज़ में बिलीव करता हूँ कि अगर कोई चीज़ ख़राब होगी, कोई चीज़ ख़राब है, और वो नहीं होनी चाहिए और वो हो रही है, तो वो धीरे धीरे अपने आप समाज में से छट जाती है, वो ख़त्म हो जाती है, उसकी लाइफ ज़्यादा होती नहीं है, you know. और अगर कोई वल्गर कॉमेडी करता भी है या बिलो the belt comedy करता है तो उसकी शेल्फ लाइफ जो है वो बहुत कम होती है। वो उसी समय आप आपने जोक देखा, उसी समय आप हंसे, उसी समय भूल गए, वो ख़त्म हो गया। लेकिन अगर कोई आप क्लासिक चीज़ करें, एक अच्छी चीज़ करें जो पायदार हो, तो वो कभी ख़त्म नहीं होती। वो उसको लोग मतलब कि आने वाली सदियों तक लोग उसको एंजॉय करते रहते हैं और देखते रहते हैं। ये फ़र्क है, you know. एक फूहड़ कॉमेडी जो है वो बहुत जल्दी उसकी एक्सपायरी डेट होती है और अच्छी कॉमेडी की कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती।
हाँ, अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो आज की जो यूथ है, आज की जो यंग जनरेशन है, वो मेहनत नहीं करना चाहती, इस चीज़ से आप इत्तेफाक रखते होंगे। वो बस चाहती है कि आज फिल्म इंडस्ट्री में गए और बस मैं कामयाब हो जाऊँ, चाहे वो कॉमेडी ही ले लीजिए। कॉमेडी में वैसे बहुत से आर्टिस्ट आ रहे हैं जो टिक नहीं पा रहे हैं, तो उनके लिए आप क्या ख़ास मैसेज देना चाहेंगे?
आपने अच्छा सवाल किया और इसका जवाब मैं यही देना चाहूँगा कि देखिए, जैसे आपने कहा कि यूथ जो है वो इम्पेशेंट है, टाइम कम है, और टाइम तो है लेकिन उनको लगता है कि टाइम कम है, पेशेंस नहीं है, टाइम मैनेजमेंट नहीं है, सब्र नहीं है, और बिना सब्र के इस लाइन में कुछ नहीं हो सकता।
टाइम मैनेजमेंट नहीं आता आज के यूथ को। बिल्कुल,
हर आदमी स्टारडम को देखता है, यानी कि ऊपर, सीढ़ी के ऊपर, सीढ़ी के पहले पायदान को तो देखो पहले, तो पहले पायदान पे पाँव रखोगे तब दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, फिर स्टारडम तो एकदम टॉप पर है।
सीढ़ी नहीं देखता।
और मैं ऐसा मानता हूं कि स्टारडम जो है वो आपके काम का बाई प्रोडक्ट है। अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपको स्टारडम मिलेगा, लेकिन अगर आप स्टारडम के पीछे भागते रहेंगे तो आप अच्छा काम करना भूल जाएंगे या अच्छे काम की तरफ आपका ध्यान नहीं होगा, आप कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, तो आपको स्टारडम मिल ही नहीं सकता। आप समझ रहे हैं? आप स्टारडम का मतलब यह है कि आप जाने जाएं, आप पहचाने जाएं। ये है ना स्टारडम। कि स्टारडम क्या होता है? कि सब मुझे जाने, सब मुझे मेरे जाने के भी मैं कौन हूँ, मुझे पहचाने, मैं पब्लिक प्लेस में जाऊँ तो लोग मुझे घेरें, मेरे ऑटोग्राफ लें, मेरे साथ फ़ोटो खिंचाएं, यही स्टारडम है ना, करेक्ट। लेकिन ये किससे आएगा? अच्छे काम से आएगा ना। अगर काम ही अच्छा नहीं करेंगे तो कौन पहचानेगा? तो ये एक स्टारडम जो है वो एक बाई प्रोडक्ट है आपके काम का। ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है आज की जनरेशन को। स्टारडम ऐसे नहीं मिल जाता है। और जितने भी स्टार आपको नज़र आते हैं, कोई भी स्टार हो, वो शाहरुख खान हो या सलमान खान हो या आमिर खान हो या अमिताभ बच्चन हो या पुराने ज़माने के कोई भी दिलीप कुमार हो या देवानंद हो या कोई भी स्टार हो, किसी भी समय का कोई भी स्टार हो, सिंगर हो, एक्टर हो, डांसर हो, अपने फील्ड का कोई बड़ा स्टार हो, वो ओवरनाइट स्टार कोई नहीं बनता है।
ओवरनाइट स्टार कोई नहीं बनता है, ऐसी आपकी फीलिंग होती है। अब सडनली आपको वो स्टार दिखना शुरू होता है तो आपको लगता है ये कल ही बना है, ये कल से चमक रहा है, लेकिन कल से नहीं चमक रहा वो, उसके पहले कितनी स्ट्रगल उसने की। ऐसे कितने स्टार हैं, जैसे अभी एग्जांपल मैं देता हूँ, एक लड़का आजकल बहुत चर्चित है, बहुत उनका नाम है नवाजुद्दीन सिद्दीकी, है ना। अब लोगों को तो लगता है कि सडनली वो आ गए हैं, सडनली नहीं आए हैं भाई, उनके पिछले 20 साल की फिल्में देखो आप, किसी किसी में एक सीन का रोल है, किसी में आधे सीन का रोल है, किसी में खाली एक शॉट है। तो धीरे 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 अच्छा काम करते रहे करते रहे करते रहे तो लोगों ने पहचाना कि नहीं यार अच्छा काम करता है ये आदमी। तो स्टारडम तो सडनली वो कोई कोई लकी होता है, कोई स्टार सन हुआ, एक पिक्चर स्टार स्टार ने अपने बेटे के लिए बना दी तो वो स्टार स्टार हो गया।
सर लेकिन आपके टाइम में जो स्टार्स के भी बच्चे हैं वो उतना अच्छा काम नहीं कर पा रहे हैं।
नहीं, अगर अब आलिया भट्ट हैं, आलिया भट्ट अच्छा काम करती हैं तो स्टार है ना, वरना स्टार तो क्या करेगा, एक फिल्म में ब्रेक दे देगा आपको।
हाँ
स्टार जो अगर उसका बेटा अगर स्टार का बेटा है तो एक फिल्म में ब्रेक दे देगा, इतना ही इतना ही कर सकता है ना। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद तो आपका काम ही बोलेगा ना।
सर आ, जैसे अभी आपने कुछ देर पहले कहा कि कॉमेडियन बनना इतना आसान नहीं होता क्योंकि किसी रोते हुए को हंसाना होता है और हंसते हुए को हंसाना और भी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो आपको किसने इंस्पायर किया कॉमेडियन बनने पे?
देखिए, मैं अपनी सारी ज़िंदगी कॉमेडी से बहुत इंस्पायर रहा हूँ, क्योंकि मुझे और मैं बहुत ज़्यादा मैंने ह्यूमर किया है, बल्कि मेरा बहुत ज़्यादा काम मेरा थिएटर में रहा है। फिल्मों में तो ऑडियंस ने जो देखा है वो तो देखा ही है और टीवी में भी देखा है, लेकिन मैं थिएटर बहुत ज़्यादा करता हूँ और बहुत अच्छे अच्छे कॉमेडी के नाटक किए हैं मैंने। मुझे जिस जिस शख्स ने बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया ह्यूमर के लिए वो है चार्ली चैपलिन, और मैं उनको आज भी देखता हूँ। अभी कुछ दिन पहले ही उनका बर्थडे था तो मैंने पोस्ट भी डाला था कि आज मेरे गॉड का बर्थडे है, क्योंकि मैं उनको अपना मैं अपना भगवान मानता हूँ, क्योंकि मैंने बहुत सीखा है उस आदमी से। और उनसे सीखने के लिए कुछ कि स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं, उनकी आप फिल्में देखो उनके, और सिर्फ उनकी एक्टिंग नहीं है, उनकी एक्टिंग जो है ना, जो वो करते थे पर्दे पे जो आता था, वो एक वो एक सिंबल है, लेकिन जो उसके पीछे थॉट होता था कि जो फिल्म बनाई है, वो जो ट्रैम्प है, उनका जो कॉमन मैन है, वो किस मुश्किल से गुजरा है कि ह्यूमर क्रिएट हो रहा है, you know, किस किस मुसीबत में है, कहाँ फंसा हुआ है जिसकी वजह से ह्यूमर क्रिएट हो रहा है। मैं वो चीज़ देखता था। उनकी एक्टिंग तो ऑब्वियस है, वो तो सामने दिखाई दे रही है कि वो फंस गए और वो भाग रहे हैं, तेज़ भाग रहे हैं और यहाँ गिरे वहाँ गिरे, वो नहीं, लेकिन थॉट क्या उसके पीछे, तो वो थॉट मुझे बहुत इंस्पायर करता था। अब भी मैं उनसे बहुत इंस्पायर्ड रहता हूँ।
आप एक कॉमेडियन हैं और बहुत ही मारूफ कॉमेडियन हैं।
नहीं, मैं कॉमेडियन नहीं, मैं एक्टर हूँ। कॉमेडी तो मैं शौक से कर लेता हूँ।
आपका बाई प्रोडक्ट है, शौकिया करते हैं।
जी।
तो सर अगर आपको आ, हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया जाए एक दिन के लिए, तो अपनी कॉमेडी से आप फिल्म इंडस्ट्री में, बॉलीवुड में क्या चेंजेस लाना पसंद करेंगे?
कॉमेडी से चेंजेस में अगर मैं मुझे बना दिया जाए वज़ीर वज़ीर आज़म तो मैं सबसे पहले तो ये करूँगा कि मैं कोशिश ये करूँगा कि हर आदमी के चेहरे पे मुस्कान आए, है ना, हर आदमी के चेहरे पे, भले ही उसके लिए मुझे खुद पीएम के ऑफिस में कॉमेडी करनी पड़े, है नो, पीएम की चेयर पे बैठ के कॉमेडी करनी पड़े एज एज पीएम, लेकिन मैं चाहूँगा कि हर आदमी के चेहरे पे एक मुस्कान आए, क्योंकि चेहरे पे मुस्कान आना जो है वो एक बहुत बड़ा सिंबल होता है।
जी।
अगर चेहरे पे मुस्कान है इसका मतलब आप अंदर से भी ठीक हैं, आप अंदरूनी रूप से तंदुरुस्त हैं, आपकी जेब भी ठीक है, you know, और आपकी सेहत भी ठीक है, वरना मुस्कान इतने चेहरे पे आती नहीं है आजकल। लेकिन हमारे देश में एक समस्या और भी है। हमारे देश में समस्या ये है कि अगर कोई मुस्कुराता है तो लोग चाहते हैं कि कैसे इसको रुलाऊं, <laughs> you know, तो लोग इस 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 जद्दोजहद में लगे रहते हैं कि भाई सामने वाला हंस क्यों रहा है यार, तो वो भी एक हमारे यहाँ प्रॉब्लम है।
आपके इतने सारे प्रोग्राम्स हैं, श्रीमान श्रीमती में इतनी अच्छी आपने एक्टिंग की और एक प्रोग्राम आता था गुड़ी राम, ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स, तो आपको अपना
आपको एग्जांपल दूं मैं, आपने अभी कहा था कि अच्छी बुरी कॉमेडी में आजकल ऐसी कॉमेडी होती है, जो आपने नाम लिया अभी गुणी राम का, गुणी राम को आए हुए कम से कम कम से कम नहीं तो सत्ताईस अट्ठाईस साल हो गए होंगे, है ना, इतने साल हो गए होंगे। और गुणी राम, आपको अभी देखिए टाइटल भी याद है, गुणी राम के तेरह एपिसोड थे, सिर्फ तेरह एपिसोड। और आज की डेट में किसी प्रोग्रामों के हज़ारों एपिसोड होते हैं, लेकिन आज भी आपने नाम लिया ऐसे मुझे बहुत लोग गुणी राम का नाम लेते हैं कि हमको वो सीरियल याद है, सीरियल याद है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अच्छा काम हो तो उसकी शेल्फ लाइफ बहुत होती है।
ऐसे बहुत से सीरियल्स हैं जो चार से पाँच पाँच साल चल रहे हैं और जब ख़त्म हो जाते कोई याद भी नहीं करता।
जी जी याद नहीं रखता।
सर बतौर कॉमेडियन आपको अपना काम कौन से प्रोग्राम में अच्छा लगा, कौन से सीरियल में अच्छा लगा था?
आप यकीन मानिए, मैं मैं शायद ऐसे बहुत ही कम एक्टर होंगे इस दुनिया में जो अपना काम मतलब नहीं देखते।
अच्छा।
मैं 90 परसेंट अपना काम नहीं देखता। मैं मैं मतलब ऐसा नहीं कि मैं जानबूझ के नहीं देखता, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने काम कर दिया, हो गया, अच्छा किया या बुरा किया, मुझे उसी समय मालूम पड़ जाता है तकरीबन, और कैसा मैंने किया। तो मैं अपने काम को नहीं देखता। अगर देखना भी हो तो एक बार देख लिया, मैं बार बार नहीं देखता अपने काम को। मतलब मैं अपने आप से इम्प्रेस नहीं होना चाहता, you know, कि यार मैंने ये कमाल कर दिया। मुझे कोई शौक़ नहीं है कि मैं देखूँगी, मुझे मैं चाहता हूँ कि मैं और लोग कमाल करें और मैं वो देखूँ। अपने काम से मैं क्यों इम्प्रेस हूँ, you know. तो बार बार मैं नहीं देखता हूँ अपने काम को।
आपके किसी सीरियल का कोई आपका फेवरेट डायलॉग जो आप बोल के बताएं हमारी ऑडियंस को?
आपने नाम लिया था श्रीमान श्रीमती का, तो उसका एक, उसमें बड़ा एक मेरा अजीब व गरीब किरदार था, अगर आपको याद हो तो। वो दिलरुबा के नाम से <laughs> मैं उसमें था और थोड़ा सा वो जनाना भी है, हल्का सा हाथ उसका ऐसा रहता है, यहाँ लिपस्टिक लगी रहती है, पड़ोसन से मोहब्बत करता है है ना? तो वो उसका स्टाइल ऐसा था कि <clears throat> कोकी जी मैं आपसे कभी बात नहीं करूँगा, आप कभी मेरी तरफ प्यार से नहीं देखती हैं, एक बार प्यार से देखिए ना।
बहुत खूब।
तो
सर कॉमेडी की तरफ झुकाव आपका कैसे रहा? आप मतलब नॉर्मल एक्टिंग में क्यों नहीं गए?
देखिए, जब मैं फिल्म इंस्टीट्यूट से निकला तो उस समय हमारे देश में तकरीबन फॉर्मा फार्मूला फिल्में बनती थी कि हीरो जो है वो छः फुट का होना चाहिए, हीरोइन ऐसी सुंदर दिखनी चाहिए, हीरो का बाप ऐसा दिखना चाहिए, you know.
जी।
तो मेरी हाइट तो थी नहीं कि मैं अपने आप को हीरो के लिए ट्राई करूँ। मुझे कोई क्यों लेगा हीरो, कोई क्यों मुझसे पचास लोग विलन पिटवाएगा, you know, मैं पीट भी नहीं सकता, you know. और कोई मुझसे क्यों गाने गवाएगा पेड़ों के पास घुमा घुमा के, मैं गा भी नहीं सकता। कोई मुझसे क्यों डांस करवाएगा, मुझे डांस भी नहीं आता। तो मेरे पास एक ही हथियार था, <laughs> कॉमेडी। तो मैंने कॉमेडी का सहारा लिया कि अगर मैं कॉमेडी नहीं करूँगा तो मुझे फिल्मों में काम नहीं मिलेगा। और मेरा उसकी तरफ झुकाव भी था, ऐसा नहीं कि झुकाव नहीं था, क्योंकि मैं थिएटर पहले से ही करता था और मुझे मालूम था कि ह्यूमर जो है उसमें बड़ी पावर होती है। आप ह्यूमर से बड़ी से बड़ी बात रियल लाइफ में भी, ऐसा नहीं कि सिर्फ फिल्मों में, रियल लाइफ में भी अगर आपका किसी से कुछ झगड़ा है या कुछ कहना चाहते हैं दिल की बात, उसको अगर आप कॉमेडी के you know एक कपड़े में लपेट के थप्पड़ मारेंगे ना, तो उसको मालूम नहीं पड़ेगा ये थप्पड़ था या प्यार था। <laughs>
सर मेरा अब आपसे एक लास्ट क्वेश्चन है कि कभी ऐसी सिचुएशन आई आपकी ज़िंदगी में कि आपके दिल में बहुत दर्द है, बहुत तकलीफ़ है, आप किसी बात से बहुत हर्ट हैं, लेकिन आपको हंसना है और अपने हंसाना है, हंसना भी है और मतलब दर्द को ज़ब्त करके, कब हुआ था ऐसा?
या हंसाना है, देखिए, ऐसी सिचुएशन तो आती ही रहती है। अब हाँ, आती रहती है।
एक आर्टिस्ट की ज़िंदगी में कॉमन है जी।
नहीं नहीं, क्योंकि हर आदमी एक, देखिए, at basic level everybody is same. जो इमोशन मेरे अंदर हैं वही इमोशन सबके अंदर हैं। अब मैं कॉमेडियन हूँ तो मतलब ये थोड़ी कि मैं, मेरे अंदर सिर्फ हंसी का बटन लगा हुआ है, रोने का बटन लगा ही नहीं हुआ है। मैं कभी रोऊंगा ही नहीं, या मुझे कभी दुख नहीं होगा, या मुझे कोई दर्द नहीं होगा, या मेरे साथ कोई ऐसी ऐसा हादसा नहीं होगा जो जिससे मुझे परेशानी हो, ये तो हो नहीं सकता ना। अब लेकिन मेरा काम ऐसा है कि मुझे वो सारे दर्द छुपा कर हंसाना है लोगों को। ऐसा हुआ था एक बार, मेरी मदर की डेथ हो गई थी और मैं काम कर रहा था और मुझे उसके अगले ही दिन इमीडिएटली मुझे सिर्फ एक दिन का ब्रेक मिला और मैं वहाँ एक फ़िल्म की शूटिंग कर रहा था जिसमें मैं अच्छा खासा कॉमेडी का रोल कर रहा था और मुझे सिर्फ एक दिन में अपनी मदर की जो आके क्रीमेशन किया मैंने और उसके बाद वापस अगले दिन मैं फिर चला गया काम के ऊपर। और मुझे मेरे पास मतलब कि बाकी बाकी सब लोग मेरे घर पे यहाँ पर एक मातम छाया हुआ था, जो भी था, उदास एटमॉस्फेयर था, लेकिन मैं अपने काम पे कॉमेडी कर रहा था। तो एक एक्टर की ज़िंदगी में, कॉमेडियन की ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है, क्योंकि हाँ ये ऐसा ही है। देखिए, मैं ऐसा समझता हूँ कि अगर किसी की दुकान है, उसकी माँ मर गई तो कल उसको दुकान खोलनी पड़ेगी तो खोलनी पड़ेगी ना, तो मैंने भी अपनी दुकान खोल ली।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे थे राकेश बेदी जी से और सर जाते जाते ये शेर मैं आपको नज़र करना चाहूँगी कि रात की शमा की मानिंद पिघल कर देखो, रात की शमा के मानिंद पिघल कर देखो, ज़िंदगी क्या है किसी ताक में जल कर देखो।
वाह।
कोई भी चीज़ हासिल करना इतना आसान नहीं होता नाज़रीन, और जिस तरह से राकेश जी ने हमें बताया अपने बारे में तो उससे हमें काफ़ी इंस्पिरेशन मिलता है। अगले हफ्ते फिर आऊँगी एक नई शख्सियत के साथ। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।
Bye bye.